Hello guys, welcome to the new video. आज के इस वीडियो में हम जो हमारा heart चैप्टर पढ़ रहे हैं उसको हम आगे कंटिन्यू करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ने वाले हैं राइट एट्रियम के बाद राइट वेंट्रिकल। ब्लड जो है वो राइट एट्रियम से जाता है राइट वेंट्रिकल में। तो अब हम पढ़ेंगे right ventricle. So right ventricle के जो एक्सटर्नल फीचर्स हैं उसमें क्या क्या है, राइट वेंट्रिकल के दो पार्ट्स होते हैं, एक होता है इनफ्लो पार्ट और एक होता है आउटफ्लो पार्ट। जो इनफ्लो पार्ट होता है वो होता है रफ। इनफ्लो पार्ट कौन सा होता है, दैट इज राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल में जो ब्लड आता है तो उनके बीच में जो सबसे पहले जो पार्ट होता है जहाँ से ब्लड आता है राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल में, वो होता है इनफ्लो पार्ट जो कि रफ होता है। और आउटफ्लो पार्ट कौन सा होता है, आउटफ्लो पार्ट होता है कि राइट वेंट्रिकल से ब्लड पल्मोनरी ट्रंक में जाता है, वो होता है आउटफ्लो पार्ट। तो राइट वेंट्रिकल के दो पार्ट हो गए, inflow part and outflow part. अब राइट वेंट्रिकल का जो इनफ्लो पार्ट होता है वो रफ होता है अपीयरेंस में, क्योंकि इनफ्लो पार्ट के अंदर मस्कुलर रिजेस प्रेजेंट होती हैं जिन्हें हम कहते हैं ट्रेबिकुले कार्ने। तो जैसा कि आप यहाँ पे डायग्राम में देख सकते हैं, ये राइट वेंट्रिकल है जिसको हमने ओपन किया हुआ है। तो आप देखेंगे कि ये वाला पार्ट जो है इसका स्मूथ है और ये वाला पार्ट जो है जो नीचे वाला ये रफ है। यहाँ पे देखो आपको साइड में मस्कुलर रिजेस भी दिखाई दे रही हैं। तो ये जो वॉल पे मस्कुलर रिजेस हैं ये है ट्रेबिकुले कार्ने। और ये वाला क्योंकि ये इनफ्लो पार्ट है तो इनफ्लो पार्ट के अंदर होगा ट्रेबिकुले कार्ने, क्योंकि यहाँ पे राइट एट्रियम से ब्लड यहाँ पे राइट वेंट्रिकल में जा रहा है। और ये जो आउटफ्लो पार्ट है राइट वेंट्रिकल का ये स्मूथ है, यहाँ से ब्लड पल्मोनरी ट्रंक में जाएगा। तो इनफ्लो पार्ट में ये मस्कुलर रिजेस हैं, इनको हम ट्रेबिकुले कार्ने कहते हैं, ये ट्रेबिकुले कार्ने हैं। अब जो राइट वेंट्रिकल का जो आउटफ्लो पार्ट था वो स्मूथ होता है, हमने आपको बताया, और उस आउटफ्लो पार्ट को हम इन्फंडिबुलम भी कहते हैं, और जहाँ से ब्लड जो है वो राइट वेंट्रिकल से जाता है पल्मोनरी ट्रंक में। तो यहाँ पे ये वाला आउटफ्लो पार्ट हो गया जिसे हम इन्फंडिबुलम कहते हैं, यहाँ से ब्लड जाएगा यहाँ पे पल्मोनरी ट्रंक में। अब ये जो इनफ्लो पार्ट है और ये आउटफ्लो पार्ट है, ये दोनों सेपरेटेड होते हैं, एक मस्कुलर रिज प्रेजेंट होती है इन दोनों के बीच में, जिसे हम कहते हैं सुप्रावेंट्रिकुलर क्रेस्ट। तो ये वाला है इनफ्लो पार्ट, पार्ट ये वाला है आउटफ्लो पार्ट। इन दोनों के बीच में ये आपको मस्कुलर रिज दिख रही है, ये जो थोड़ा एलिवेशन टाइप दिख रहा है मस्कुलर रिज, इसे हम कहते हैं, ये दोनों को सेपरेट कर रही है, इसे हम कहते हैं सुप्रावेंट्रिकुलर क्रेस्ट। अब राइट वेंट्रिकल के इंटरनल फीचर्स में देखते हैं। हमने देखा था इनफ्लो पार्ट होता है जिसके अंदर प्रेजेंट होती हैं ट्रेबिकुले कार्नी और मस्कुलर रिजेस प्रेजेंट होती हैं। अब ये मस्कुलर रिजेस और ट्रेबिकुले कार्नी जो है थ्री टाइप्स की हो सकती हैं। एक तो होती है रिज और फिक्स एलिवेशन, मीन्स यहाँ से लेके यहाँ तक वो नीचे से पूरा फिक्स्ड होती है, कोई भी पार्ट फ्री नहीं होता है, तो उसे हम कहते हैं रिजेस और फिक्स्ड एलिवेशंस।
तो जैसा कि आपने देख सकते हैं यहाँ पे ये मस्कुलर रिज है, ये पूरी फिक्स्ड है, मतलब ऐसा कुछ नहीं है कि एक एंड अटैच्ड है, एक एंड भी अटैच्ड है और बीच में गैप है, ऐसा नहीं है, ये पूरी फिक्स्ड है, ये मस्कुलर रिज है और मस्कुलर रिज का एग्जाम्पल ही है ये सुप्रावेंट्रिकुलर क्रेस्ट। दूसरे टाइप की ट्रेबिकुलर कार्नी और मस्कुलर रिजेस होती है वो होती है ब्रिजेस, जिसमें एक एंड फिक्स्ड होता है, दूसरा एंड भी फिक्स्ड होता है और बीच का जो एंड होता है वो फ्री होता है ब्रिज की तरह, उन्हें हम कहते हैं ब्रिजेस। और तीसरे टाइप की, थर्ड टाइप की ट्रेबिकुलर ट्रेबिकुलर कार्नी है पिलर्स। पिलर्स जिसमें क्या होता है, जो बेस होता है वो तो अटैच्ड होता है, फिक्स होता है, और जो एपेक्स होता है उसका पिलर की तरह वो फ्री होता है। तो बेस जो है अटैच्ड होगा किसी से और जो एपेक्स है वो ऊपर की तरफ वो फ्री रहता है, उसे हम कहते हैं पिलर्स। और पिलर्स का एग्जाम्पल है राइट वेंट्रिकल के अंदर ट्रेबिकुलर कार्नी में पिलर्स का एग्जाम्पल होता है पेपिलरी मसल्स। और पेपिलरी मसल्स में क्या होता है, एक एंड जो है पेपिलरी मसल का वो अटैच्ड होता है राइट वेंट्रिकल की वॉल से और दूसरा एंड जो है वो कनेक्टेड होता है ट्राइकस्पिड वॉल्व के कस्प से कॉर्डी टेंडिनी के थ्रू। जैसे कि हम आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं, जैसे कि ये एक पेपिलरी मसल है, ये है एंटीरियर पेपिलरी मसल, तो इसका जो बेस है वो यहाँ पे वेंट्रिकल की वॉल से अटैच्ड है और ये इसका एपेक्स है, ये कॉर्डी टेंडिनी के थ्रू यहाँ पे ये ट्राइकस्पिड वॉल्व है इससे अटैच्ड है। तो ये पेपिलरी मसल का बेस, ये एपेक्स, बेस अटैच्ड है वेंट्रिकल वॉल से और एपेक्स फ्री है, लेकिन एपेक्स पे कनेक्ट हो रही है कॉर्डी टेंडनी, कॉर्डी टेंडनी जो कि इस पेपिलरी मसल को अटैच करके रखी है ट्राइकस्पिड वॉल्व के कस्प से। आप यहाँ पे इस डायग्राम में भी देख सकते हैं, ये पेपिलरी मसल है जिसका बेस वेंट्रिकल वॉल से अटैच होगा, एपेक्स फ्री है, एपेक्स पे आके कॉर्डी टेंडनी अटैच होती है, एपेक्स कॉर्डी टेंडनी अटैच करती है पेपिलरी मसल को ट्राइकस्पिड वॉल्व के कस्प से। ये कस्प है जिसको ये अटैच कर रही है कॉर्डी टेंडनी। अब जो राइट वेंट्रिकल है उसके अंदर तीन पेपिलरी मसल्स होती हैं, एक होती है एंटीरियर, एक होती है पोस्टीरियर और एक होती है सेप्टल। अब राइट वेंट्रिकल के इंटरनल फीचर्स में एक और चीज़ है सेप्टो मार्जिनल ट्रेबिकुले, जिसे हम मॉडरेटर बैंड भी कहते हैं। ये भी एक टाइप की मस्कुलर रिज है जो कि एक्सटेंड होती है वेंट्रिकुलर सेप्टम से एंटीरियर पेपिलरी मसल पे आके अटैच होती है। जैसे मैं आपको यहाँ पे डायग्राम में शो करने की कोशिश करूँ, ये है लेफ्ट वेंट्रिकल, ये है राइट वेंट्रिकल, इन दोनों के बीच में है वेंट्रिकुलर सेप्टम और इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम। तो यहाँ पे इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम से एक मस्कुलर रिज अराइज हो रही है जो कि आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है। ये मस्कुलर रिज अराइज हो रही है और यहाँ पे ये एंटरी एंटीरियर पेपिलरी मसल पे आके अटैच हो रही है। तो यहाँ पे वेंट्रिकुलर सेप्टम से अराइज हुई और एंटीरियर पेपिलरी मसल पे आके ये अटैच हुई। तो इस मस्कुलर रिज को हमने नाम दिया है मॉडरेटर बैंड और सुप्रा मार्जिनल ट्रेबिकुले।
सॉरी मॉडरेटर बैंड और सेप्टोमार्जिनल ट्रेबिकुले। एंड ये जो सेप्टोमार्जिनल ट्रेबिकुले और मॉडरेटर बैंड होता है ये कंटेन करता है एवी बंडल की राइट ब्रांच को। तो जो कंडक्टिंग सिस्टम होता है heart का, जिसमें ऐसे नोड होती है, एवी नोड, फिर एवी नोड डिवाइड होके right branch, left branch, bundle of His और फिर पुरकिंजे फाइबर्स बनती हैं। तो एवी बंडल की जो राइट ब्रांच होती है वो किसके थ्रू ट्रेवल करती है? राइट वेंट्रिकल में सेप्टोमार्जिनल ट्रेबिकुले और मॉडरेटर बैंड के थ्रू। नेक्स्ट चीज जो है वो यहाँ पे ये है कि जो राइट वेंट्रिकल है, जो राइट वेंट्रिकुलर की वॉल होती है वो थिनर होती है लेफ्ट वेंट्रिकल के कंपैरिजन में, क्योंकि लेफ्ट वेंट्रिकल से ब्लड एओर्टा में जाके पूरी बॉडी में पंप होना होता है, तो लेफ्ट वेंट्रिकल की वॉल थिकर होती है और राइट वेंट्रिकल की जो वॉल होती है वो थिनर होती है लेफ्ट वेंट्रिकल के कंपैरिजन में। If right ventricle की वॉल वन है रेशो में, तो जो लेफ्ट वेंट्रिकल की वॉल होगी वो थ्री टाइम्स ज़्यादा थिकर होगी राइट वेंट्रिकल से, तो वन इस टू थ्री का रेशो होता है। अब हम नेक्स्ट पढ़ रहे हैं लेफ्ट एट्रियम। इसमें ज़्यादा कुछ पढ़ने का नहीं है, मोस्टली चीज़ें थोड़ी मतलब एग्जाम के लिए नहीं है। राइट एट्रियम जो था वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन कुछ चीज़ें हम इसमें देख लेते हैं। लेफ्ट एट्रियम होता है, लेफ्ट एट्रियम में ब्लड आता है लंग्स के थ्रू, ऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है लंग्स से लेफ्ट एट्रियम में पल्मोनरी वेन्स के थ्रू। फिर वो लेफ्ट एट्रियम से जाता है लेफ्ट वेंट्रिकल में, लेफ्ट एट्रियोवेंट्रिकुलर ऑरिफाइस के थ्रू, जिसे हम बाइकस्पिड ऑरिफाइस और मिट्रल ऑरिफाइस भी कहते हैं, जिसके अंदर एक वॉल्व प्रेजेंट भी होता है जिसे हम mitral valve कहते हैं। यही इसमें जानना थोड़ा इंपॉर्टेंट है जो आपको पता होना चाहिए वॉल्व और ऑरिफाइस के बारे में। तो लेफ्ट एट्रियम में इतना ही है, लंग्स से ऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है लेफ्ट एट्रियम में पल्मोनरी वेन्स के थ्रू, और लेफ्ट एट्रियम से जाता है लेफ्ट वेंट्रिकल में left atrioventricular orifice, bicuspid orifice और मिट्रल ऑरिफाइस के थ्रू, और इसमें ऑरिफाइस में एक वॉल्व प्रेजेंट होता है जिसे हम mitral valve कहते हैं। और लेफ्ट वेंट्रिकल है, अब लेफ्ट वेंट्रिकल में भी आपको ज़्यादा वो जानना नहीं है, जो राइट वेंट्रिकल है उसी से कुछ चीज़ें इसमें अलग हैं। तो जो लेफ्ट वेंट्रिकल होता है उसको हमने बता दिया कि राइट वेंट्रिकल राइट वेंट्रिकल के कंपैरिजन में लेफ्ट वेंट्रिकल की वॉल थ्री टाइम्स थिकर होती है। और जो राइट वेंट्रिकल का था उसमें थ्री पेपिलरी मसल्स थी, यहाँ पे दो ही पेपिलरी मसल्स प्रेजेंट होती हैं स्ट्रॉन्ग, कौन कौन सी, एक तो एंटीरियर और पोस्टीरियर, यहाँ पे सेप्टल नहीं होती है जो कि राइट वेंट्रिकल में प्रेजेंट होती है। इसमें भी यही वही है, सेम पेपिलरी मसल के एपेक्स से कॉर्डी टेंडनी अटैच होती है mitral valve के कप्स कस्प से जाके, that is anterior posterior जो पेपिलरी मसल्स हैं उनका बेस अटैच्ड होगा वेंट्रिकुलर वॉल से, और जो एपेक्स है उस पर अटैच होगी कॉर्डी टेंडनी जो कि जाके अटैच होगी mitral valve के कस्प से।
सेम जैसा कि राइट वेंट्रिकल में था उसी तरीके से। अब है कॉर पल्मोनेल, ये कंडीशन है। कॉर पल्मोनेल वर्ड हम कब यूज करते हैं? जब हार्ट फेलियर हो जाता है राइट साइड का, राइट वेंट्रिकल जो है वो फेल हो जाए, तो राइट वेंट्रिकल का फेलियर हो जाए, राइट साइड हार्ट फेलियर हो जाए, किसकी वजह से? किसी लंग डिजीज है, लंग डिजीज की वजह से हार्ट अफेक्ट हो रहा है, हार्ट फेल हो रहा है राइट साइड का, तो उस कंडीशन को हम कहते हैं कॉर पल्मोनेल। अब ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए, blood supply of heart. Heart की ब्लड सप्लाई ये जो है एग्जाम में लॉन्ग क्वेश्चन की तरह भी पूछा जा सकता है, तो इसको आपको अच्छे से पढ़ना है। और जो भी आर्टीरियल सप्लाई है हार्ट की, कोरोनरी आर्टरीज और वीनस ड्रेनेज है, उसको आपको अच्छे से लर्न करना है, क्योंकि ये एग्जाम में पूछा जाता है और आपको लिखना पड़ेगा, और आप चाहो तो इसमें डायग्राम भी बना सकते हैं। तो हम सबसे पहले देखेंगे आर्टीरियल सप्लाई हार्ट की। हार्ट को जो आर्टीरियल और ऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो किसके थ्रू मिलता है? कोरोनरी आर्टरीज के थ्रू। एक होती है राइट कोरोनरी आर्टरी और एक होती है लेफ्ट साइड के लिए लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी, राइट के लिए राइट कोरोनरी आर्टरी। लेकिन ये जो कोरोनरी आर्टरीज होती हैं ये फंक्शनल एंड आर्टरीज होती है, मतलब right coronary artery left coronary artery से एनास्टोमोस करती है, ये ट्रू है, लेकिन फंक्शनली ये वर्क नहीं कर सकती। मतलब फंक्शनल एंड आर्टरीज का मतलब होता है right coronary artery left coronary artery से एनास्टोमोस करती है, लेकिन अगर लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी में फाइब्रोसिस हो जाए, मतलब वो वर्क नहीं करे, इनफ ब्लड सप्लाई नहीं दे पाए, तो इसका मतलब ये नहीं है कि राइट साइड की कोरोनरी आर्टरी भी लेफ्ट का काम कर देगी, ऐसा नहीं होता है ये। इसलिए इसलिए कहते हैं फंक्शनली तो एंड आर्टरीज है, एनाटॉमिकली इनमें एनास्टोमोसिस होता है, लेकिन एक आर्टरी अगर डैमेज हो जाए तो वो दूसरी आर्टरी के वर्क को कंपनसेट नहीं कर सकती है। अब हम पढ़ेंगे राइट कोरोनरी आर्टरी के, राइट साइड की right coronary artery. Right coronary artery arise होती है anterior aortic sinus of ascending aorta. Ascending aorta के थ्री साइनस होते हैं, एंटीरियर और लेफ्ट पोस्टीरियर और राइट पोस्टीरियर। तो जो असेंडिंग एओर्टा का एंटीरियर एओर्टिक साइनस है उसी से अराइज होती है राइट कोरोनरी आर्टरी। अब राइट कोरोनरी आर्टरी का कोर्स क्या है? सबसे पहले ये इमर्ज होती है राइट ऑरिकल और पल्मोनरी ट्रंक की जो रूट है, पल्मोनरी ट्रंक की रूट और राइट ऑरिकल के बीच में पहले ये इमर्ज होती है एंटीरियर एओर्टिक साइनस से। जैसा कि आप यहाँ पे डायग्राम में देख सकते हैं, यहाँ पे ये एओर्टिक साइनस से अराइज हो रही है, ये पल्मोनरी ट्रंक की रूट है और यहाँ पे राइट ऑरिकल होगा, तो यहाँ पे राइट ऑरिकल और पल्मोनरी ट्रंक के बीच में यहाँ पे एंटीरियर की साइड पे ये राइट कोरोनरी आर्टरी अराइज हो रही है।
उसके बाद ये डिसेंड करती है राइट एंटीरियर कोरोनरी सल्कस, जो एंटीरियर साइड पे कोरोनरी सल्कस है राइट साइड में, उसमें ये नीचे डिसेंड करती है till inferior border, inferior border तक। उसके बाद ये वाइंड करती है इंफीरियर बॉर्डर पे एंड उसके बाद डिसेंड करती है राइट साइड के पोस्टीरियर कोरोनरी सल्कस में। तो जैसा कि आप यहाँ पे डायग्राम में देख सकते हैं, तो यहाँ पे ये अराइज हो गई, उसके बाद ये नीचे जा रही है और ये डिसेंड कर रही है राइट साइड के एंटीरियर कोरोनरी सल्कस। यहाँ पे इसके नीचे कोरोनरी सर्कस सल्कस होता है ग्रूव, तो यहाँ ये डिसेंड कर रही है राइट साइड के एंटीरियर कोरोनरी सल्कस में और यहाँ पे ये इंफीरियर बॉर्डर तक नीचे पहुंच जाएगी। उसके बाद में आप यहाँ पे देख सकते हैं ये इंफीरियर बॉर्डर है, इंफीरियर बॉर्डर पे ये वाइंड हो रही है और पीछे चल, पीछे चले जाती है। उसके बाद में ये फिर पीछे इधर की तरफ जा रही है ऊपर तक और ये कौन से ग्रूव में डिसेंड कर रही है, अब ये फर्दर डिसेंड कर रही है आगे की तरफ और ये फिर राइट साइड के पोस्टीरियर कोरोनरी सल्कस में आगे बढ़ रही है। उसके बाद में ये हमने बताया था क्रक्स ऑफ heart, हमने पहले वाले वीडियो में बताया था क्रक्स ऑफ heart क्या होता है। जब यहाँ पे क्रक्स ऑफ heart के वहाँ पे पहुंच जाएगी तो ये लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी की सर्कमफ्लेक्स ब्रांच से एनास्टोमोज करती है और फिर वहाँ पे एंड हो जाती है। तो एक बार मैं आपको वापस से कोर्स समझाने की कोशिश करती हूँ। तो यहाँ पे रूट ऑफ पल्मोनरी ट्रंक और यहाँ पे राइट ऑरिकल के बीच में ये अराइज हो रही है, फिर ये डिसेंड कर रही है राइट साइड के एंटीरियर कोरोनरी सल्कस में, इंफीरियर बॉर्डर तक पहुंच गई, फिर यहाँ पे वाइंड करके पीछे की पोस्टीरियर साइड में चले जाती है और फिर यहाँ पे डिसेंड करती है राइट साइड के पोस्टीरियर कोरोनरी सल्कस में। यहाँ पे फिर यहाँ पे क्रक्स ऑफ heart पे पहुंच गई पोस्टीरियरली और फिर पोस्टीरियरली राइट, ये राइट कोरोनरी आर्टरी की ब्रांच आ रही है सर्कमफ्लेक्स आर्टरी, तो यहाँ पे ये right coronary artery circumflex artery से एनास्टोमोस करती है और यहाँ पे राइट कोरोनरी आर्टरी एंड हो जाती है इस तरीके से एनास्टोमोस करके। तो ये कोर्स हो गया राइट कोरोनरी आर्टरी का। उसके बाद में कितनी ब्रांचेस, क्या क्या ब्रांचेस देती है जो राइट कोरोनरी आर्टरी है, उसकी कौन कौन सी इंपॉर्टेंट ब्रांचेस हैं ये भी आपको पता होनी चाहिए। जो फर्स्ट है वो है SA nodal artery. SA nodal artery जो है वो सप्लाई करती है SA node of conducting system में जो एसए नोड प्रेजेंट होती है जिसे हम पेसमेकर ऑफ heart कहते हैं, उसको सप्लाई करती है एसए नोडल आर्टरी, जो कि 60% केसेस में, 60% पर्सन्स में एसए नोडल आर्टरी अराइज होती है राइट कोरोनरी आर्टरी, आर्टरी से। बाकी के कुछ 40% केसेस में ये एसए नोडल आर्टरी अराइज होगी सर्कमफ्लेक्स आर्टरी से, जो कि ब्रांच है लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी की। तो लेफ्ट सब 40% केसेस में और पर्सन्स में लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी से जो सर्कमफ्लेक्स आर्टरी अराइज होती है वो देती है एसए नोडल आर्टरी। बाकी 60% में तो SA nodal artery right coronary artery से ही आती है।
सेकेंड ब्रांच है right conus artery. Right conus artery जो है given by right coronary artery, ये एनास्टोमोस करती है लेफ्ट कोनस आर्टरी से। Right conus artery right coronary artery देगी, left conus artery left coronary artery देगी। ये दोनों आर्टरी एनास्टोमोस करती हैं पल्मोनरी ट्रंक के अराउंड और एक नेकलेस टाइप बनाती है जिसे हम कहते हैं एन्युलस ऑफ व्यूसेंस। तो जैसा कि आप यहाँ पे डायग्राम में देख सकते हैं, ये है right conus artery from right coronary artery, ये है left conus artery from left coronary artery. ये आप पल्मोनरी ट्रंक के अराउंड यहाँ पे एक नेकलेस सा बना रही है जिसे हम कहते हैं एन्युलस ऑफ व्यूसेंस। उसके बाद में थर्ड ब्रांच है राइट मार्जिनल आर्टरी, जिसे हम एक्यूट मार्जिनल आर्टरी भी कहते हैं। ये इंफीरियर बॉर्डर के अलोंग रन करती है टिल एपेक्स ऑफ heart. तो यहाँ पे आप डायग्राम में देख सकते हैं राइट coronary आर्टरी से निकल रही है राइट मार्जिनल आर्टरी, जो कि इंफीरियर बॉर्डर के पास में अराइज होती है और फिर यहाँ पे इंफीरियर बॉर्डर के अलोंग मूव करती है यहाँ एपेक्स ऑफ heart तक। तो ये हो गई राइट मार्जिनल आर्टरी, जिसे हम एक्यूट मार्जिनल आर्टरी भी कहते हैं। उसके बाद राइट कोरोनरी आर्टरी की फोर्थ ब्रांच है पोस्टीरियर इंटरवेंट्रिकुलर आर्टरी। ये आर्टरी जो है ये सप्लाई करती है कंडक्टिंग सिस्टम में जो एवी नोड है उसको ये आर्टरी सप्लाई करती है पोस्टीरियर इंटरवेंट्रिकुलर आर्टरी। अब ये पोस्टीरियर इंटरवेंट्रिकुलर आर्टरी एक और ब्रांच देती है जिसे हम कहते हैं सेप्टल ब्रांच। किसको? Interventricular septum, one third interventricular septum जो होता है तो posterior one third interventricular septum को अराइज करती है septal branch of posterior interventricular artery. तो हमने देखा कि पोस्टीरियर इंटरवेंट्रिकुलर आर्टरी सप्लाई करती है एवी नोड को और एक ब्रांच देती है सेप्टल ब्रांच जो कि सप्लाई करता है posterior one third of interventricular septum. तो जैसा कि हम यहाँ पे डायग्राम में देख सकते हैं पोस्टीरियरली पोस्टीरियर साइड पे ही राइट coronary आर्टरी ये ब्रांच देती है, ये वाली, जिसे हम कहते हैं पोस्टीरियर इंटरवेंट्रिकुलर आर्टरी और पोस्टीरियर इंटरवेंट्रिकुलर ब्रांच। ये वाली ब्रांच ही सप्लाई करती है एवी नोड को और posterior one third of interventricular septum को। उसके बाद हम देखते हैं अब total in total right coronary artery जो है हमने देखी, राइट coronary आर्टरी heart में क्या क्या एरियाज को सप्लाई करती है। तो सबसे पहले तो ये राइट एट्रियम को पूरी पूरे राइट एट्रियम को यही सप्लाई करती है राइट coronary आर्टरी। तो ये राइट एट्रियम हो गया, तो इस पूरे पोर्शन को ये वाली right coronary artery right atrium को सप्लाई करती है। उसके बाद में राइट coronary आर्टरी जो है वेंट्रिकल्स को भी सप्लाई करती है। जो राइट वेंट्रिकल का जो मोस्टली पार्ट जो है राइट वेंट्रिकल का उसको सप्लाई करती है, लेकिन जो एंटीरियर इंटरवेंट्रिकुलर ग्रूव का पार्ट, एंटीरियर इंटरवेंट्रिकुलर ग्रूव के पास जो पार्ट प्रेजेंट होता है राइट वेंट्रिकल का, ये उसको सप्लाई नहीं करती है।
वैसे ही लेफ्ट वेंट्रिकल के कुछ पार्ट को ये सप्लाई करती है, लेकिन पोस्टीरियर इंटरवेंट्रिकुलर ग्रूव के जो पास होता है उसी को सप्लाई करती है, बाकी वाले को सप्लाई नहीं करती है। ये थोड़ा सा मुश्किल है इसको लर्न करके रखना, लेकिन अगर आप इसको समझोगे तो समझ पाओगे। तो जैसा कि हम यहाँ पे देख सकते हैं, ये वाला पोर्शन है राइट वेंट्रिकल, ये है लेफ्ट वेंट्रिकल। तो राइट कोरोनरी आर्टरी ज़्यादातर पोर्शन को तो सप्लाई कर रही है राइट वेंट्रिकल के को, लेकिन ये राइट वेंट्रिकल का पोर्शन जो कि एंटीरियर इंटरवेंट्रिकुलर ग्रूव के पास है, इसको ये सप्लाई नहीं कर रही, इसको सप्लाई मिल रही है लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी से। इजी है समझना। उसी तरीके से जो लेफ्ट वेंट्रिकल है उसको आगे वाला जो लेफ्ट वेंट्रिकल का पार्ट है उसको सप्लाई नहीं मिल रही है राइट कोरोनरी आर्टरी से। सो सिर्फ थोड़ा सा पार्ट लेफ्ट वेंट्रिकल का जो पीछे की साइड प्रेजेंट है वो सप्लाई, उसको सप्लाई मिलेगी राइट कोरोनरी आर्टरी से पोस्टीरियर इंटरवेंट्रिकुलर ब्रांच के थ्रू। तो वो पोर्शन लेफ्ट वेंट्रिकल का जो कि पोस्टीरियर इंटरवेंट्रिकुलर ग्रूव के पास होता है उसी को सप्लाई मिलती है राइट कोरोनरी आर्टरी से। एक बार वापस से, ये राइट वेंट्रिकल, ये लेफ्ट वेंट्रिकल। राइट वेंट्रिकल का most of the part supplied by right coronary artery except part near to anterior interventricular groove, and only some part of left ventricle is supplied by right coronary artery part which is adjacent to posterior interventricular groove. और जो इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम का पोस्टीरियर वन थर्ड पार्ट है उसको भी सप्लाई करती है राइट कोरोनरी आर्टरी। तो जैसा कि हम यहाँ पे डायग्राम में देख सकते हैं, ये ये वाला पोर्शन है राइट वेंट्रिकल, ये वाला पोर्शन है लेफ्ट वेंट्रिकल। इन दोनों वेंट्रिकल्स के बीच में सेप्टम प्रेजेंट होगा। तो इस सेप्टम का जिसे हम कहते हैं वेंट्रिकुलर सेप्टम, तो वेंट्रिकुलर सेप्टम का जो पोस्टीरियर पार्ट है, posterior one third part of interventricular septum is supplied by right coronary artery और बाकी का supplied by left coronary artery. Only posterior one third part of interventricular septum supplied by right coronary artery, बाकी का लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी से सप्लाई होगा। उसके बाद फोर्थ क्या है, whole conducting system of heart. Mostly जो सारा कंडक्टिंग सिस्टम है heart का वो supplied by right coronary artery except left branch of AV bundle which is supplied by left coronary artery. So SA node, AV node, AV node की फिर right branch, left branch, left branch को छोड़ के right branch, bundle of His, Purkinje fibres, all are supplied by All are supplied by right coronary artery. तो SA node, AV node and AV bundle के राइट ब्रांच और बाकी जो पुरकिंजे फाइबर्स हैं बाकी आगे जाके बनेंगे राइट ब्रांच से, और बाकी वो सारे सप्लाई होते हैं राइट कोरोनरी आर्टरी से, लेकिन जो एवी बंडल की लेफ्ट ब्रांच है वो सप्लाई होती है लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी से। तो हमने यहाँ पे एरिया सप्लाइड में देखा कुछ मोस्ट पूरा right atrium right coronary artery से सप्लाइड होता है, ventricles right ventricle most of the part by right ventricle, only some part of left ventricle supplied by right coronary artery. Interventricular septum का पोस्टीरियर वन थर्ड और कंडक्टिंग सिस्टम पूरा का पूरा एक्सेप्ट एवी बंडल की लेफ्ट ब्रांच को छोड़ के बाकी सब राइट कोरोनरी आर्टरी से ही सप्लाइड होता है। तो आज के लिए हम जो heart वाला चैप्टर है, इसको टॉपिक है, इसको हम यहीं पे रोकते हैं, बाकी हम नेक्स्ट video में पढ़ेंगे। तो अगर आपको यह video अच्छी लगी तो हमारी video को लाइक करें, कमेंट करें और हमारी video को शेयर करें। नोटिफिकेशन बेल दबाना ना भूलें। Thank you so much for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट video में।